चलिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं, सौ के सौ हैं पूरे। पहला क्वेश्चन है हंड्रेड क्वेश्चंस का। पहला है World Bank headquarter is located in. कहा गया कि विश्व बैंक का जो मुख्यालय है ये कहाँ पर स्थित है। देखिए आपका टाइम नहीं लूँगा ज़्यादा, इसलिए डायरेक्ट आंसर मैं आपको बता रहा हूँ, क्योंकि एग्जाम चल रहा है आपके, तो ऑप्शन पढ़ने का कोई मतलब नहीं है, सीधा क्वेश्चन और आंसर। तो विश्व बैंक का जो मुख्यालय है वो आपका वॉशिंगटन डीसी में है, तो ए नंबर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। दूसरा क्वेश्चन है इंडियन एयरफोर्स डे, भारतीय वायुसेना दिवस कब मनाया जाता है? तो देखिए ये अभी आपका पच्चीस जुलाई और थर्ड शिफ्ट में ये क्वेश्चन पूछा गया इंडियन एयरफोर्स डे, तो थर्ड शिफ्ट में आया था, राइट आंसर इसका हो जाएगा एट अक्टूबर। अगला देखिए थर्ड नंबर क्वेश्चन है, इंडियन आर्मी डे कब मनाया जाता है? भारतीय थल सेना दिवस, तो ये आपका प्रत्येक वर्ष पंद्रह जनवरी को मनाया जाता है, तो सी नंबर इसका करेक्ट आंसर होगा। अब फोर्थ नंबर क्वेश्चन है, what is the time period of the members of the Rajya Sabha. कहा गया कि राज्यसभा के सदस्यों का शासनकाल कितने साल का, कितने वर्षों का होता है? तो राज्यसभा की यहाँ पे बात की जा रही तो छः वर्षों का होता है, ए नंबर यहाँ पे इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए फिफ्थ नंबर क्वेश्चन है, who was the first speaker of Lok Sabha. Lok Sabha के यहाँ पे पहले अध्यक्ष का नाम पूछा जा रहा है, तो लोकसभा के जो पहले अध्यक्ष थे, ध्यान रखिएगा यहाँ पे सिर्फ इतना पूछा जा रहा है कि लोकसभा के पहले अध्यक्ष, तो वो थे आपके Ganesh Vasudev G V Mavalankar. Option number जो डी है इसका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। सिक्स्थ नंबर क्वेश्चन है, who appoints the governor. Governor को कौन अपॉइंट करता है? किसी भी राज्य के गवर्नर को भारत के जो प्रेसिडेंट है, भारत के जो राष्ट्रपति हैं वो अपॉइंट करते हैं, तो A number sorry B number इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सेवेंथ नंबर क्वेश्चन देखिए, Maratha weekly was released by. तो ये जो मराठा वीकली, मराठा दैनिक है, ये एक अखबार का नाम है और ये किसका अखबार था ये पूछा गया है। तो ये जो मराठा वीकली अखबार है, ये मराठा दैनिक अखबार, ये आपका बीजी मतलब बाल गंगाधर तिलक जी का है, तो ऑप्शन नंबर जो बी है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। एट्थ नंबर क्वेश्चन है, when did Cripps mission arrived in India. Bharat में क्रिप्स मिशन कब आया था ये पूछा गया। तो जो क्रिप्स मिशन था वो भारत में उन्नीस सौ बयालीस में आया था, तो ऑप्शन नंबर जो ए है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए नाइन्थ नंबर क्वेश्चन, कहा गया कि which river is known as Dakshin Gangotri. किस नदी को दक्षिण गंगोत्री के नाम से भी जाना जाता है? देखिए दक्षिण गंगोत्री या फिर इसको दक्षिण गंगा भी कहते हैं, तो जिस नदी को दक्षिण गंगोत्री या दक्षिण गंगा कहते हैं वो है आपकी ऑप्शन नंबर बी गोदावरी। इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन पूछा गया आपका पच्चीस जुलाई को ही, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा बी हो जाएगा, आ सकता है दोबारा, याद रखिएगा। इंडियाज़ हाईएस्ट डैम इज, कहा गया कि भारत का जो सबसे ऊंचा ऊंचा बांध है वो कौन सा है? तो भारत का सबसे ऊंचा बांध टिहरी बांध है, तो डी नंबर इसका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, question number eleventh, on which river Hirakud dam is situated. क्या गया कि किस नदी पर हीराकुंड बांध स्थित है? तो हीराकुंड जो बांध है ये आपका महानदी पर स्थित है, तो ऑप्शन नंबर जो ए है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ट्वेल्थ नंबर क्वेश्चन है, which planet is known as earth's twin sister. कौन से ग्रह को पृथ्वी की बहन कहा जाता है? किसी ग्रह को पृथ्वी की बहन भी कहा जाता है, तो वो जो ग्रह है वो है आपका Venus. Option number C, Venus मतलब शुक्र, तो सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। शुक्र को, शुक्र ग्रह को पृथ्वी की बहन भी कहा जाता है। थर्टींथ नंबर क्वेश्चन देखिए, देखिए शुक्र से रिलेटेड एक क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, अभी बताऊंगा। From where Indian constitution borrowed fundamentals right. कहा गया कि हमारे संविधान में जो मौलिक अधिकार हैं ये आपका किस संविधान से लिया गया है, और ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो किस, अ, संविधान से लिया गया है? तो यूएसए के संविधान से लिया गया मौलिक अधिकार, तो ऑप्शन नंबर जो बी है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। फोर्टीन्थ नंबर क्वेश्चन है, who drafted the Indian constitution. भारतीय संविधान का जो प्रारूप है वो किसने तैयार किया? तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी ने तैयार किया था, तो ऑप्शन नंबर जो बी है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, फिफ्टींथ नंबर क्वेश्चन है, हु अपॉइंट्स प्राइम मिनिस्टर। तो भारत के जो प्रधानमंत्री होते हैं इनको कौन अपॉइंट करता है? तो भारत के जो प्रधानमंत्री हैं उनको अपॉइंट करता है भारत के राष्ट्रपति, तो ऑप्शन नंबर जो सी है इसका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सिक्सटीन्थ नंबर क्वेश्चन है, when did non cooperation movement started. असहयोग आंदोलन ये कब शुरू हुआ था? तो अब असहयोग आंदोलन जो है ये आपका 1920 में शुरू हुआ था, तो ऑप्शन नंबर जो बी है इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला देखिए सेवनटीन्थ नंबर क्वेश्चन, सेवनटीन्थ है, which was the first satyagraha by Gandhi in India. Bharat में गांधी जी द्वारा पहला जो सत्याग्रह था वो कौन सा था? तो पहला जो सत्याग्रह गांधी जो गांधी जी द्वारा था वो था आपका चंपारण, तो ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला eighteenth number, currency of Bhutan. Currency आपको सभी देशों की याद होनी चाहिए, रटी होनी चाहिए, किसी भी देश की पूछी जा सकती है कैपिटल और करेंसी। तो भूटान की जो मुद्रा है, भूटान की जो करेंसी है वो है नगुलत्रुम, बी नंबर इसका आंसर हो जाएगा। अगला देखिए nineteenth number question, where is Manas national park is located. Manas जो अभ्यारण्य है ये आपका किस राज्य में स्थित है? तो मानस अभ्यारण्य आपका, अ, वो असम में है, तो ऑप्शन नंबर जो ए है इसका करेक्ट आंसर होगा। ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन है, which among the following events led to Jallianwala Bagh massacre. Jallianwala Bagh के तुरंत पहले हुई घटना आपसे पूछी जा रही है। सो जलियांवाला बाग के तुरंत पहले जो घटना थी वो थी passage of the Rowlatt Act. Option number जो डी है यहाँ पे इसका, आ, करेक्ट आंसर हो जाएगा।
अगला देखिए twenty one number. So twenty one number question है, which among the following books was authored by Mahatma Gandhi. इनमें से कौन सी किताब महात्मा गांधी द्वारा लिखी गई है? तो ये जो चार किताबें हैं इनमें से एक किताब ऐसी है वो है आपकी हिंद स्वराज, ये आपकी महात्मा गांधी के द्वारा लिखी गई है, तो ए नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए question number twenty two, which is the smallest in area. Smallest आपको इन एरिया में बताना of the following union territories. इनमें से कौन सा केंद्र शासित प्रदेश क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा है? चार ऑप्शन है आपके पास और इनको आपको पढ़ना होगा। और इसके बाद राइट आंसर आपको मैं बता देता हूँ, लक्षद्वीप, लक्षद्वीप जो है ये आपका एरिया, इन एरिया क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश है, तो बी नंबर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए ट्वेंटी थ्री नंबर क्वेश्चन है, which of the following countries shares the largest border length with India. Bharat का, भारत सबसे ज़्यादा लंबा बॉर्डर किस देश के साथ साझा करता है? और ये क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है और सभी को पता है कि राइट आंसर इसका बी नंबर हो जाएगा, Bangladesh. Four twenty four number question है, India and Sri Lanka are separated by the Khalistan strait. Bharat और श्रीलंका को कौन सी संधि अलग करती है ये पूछा गया। सो भारत और श्रीलंका को जो संधि अलग करती है वो आपकी है पाक स्ट्रेट। ऑप्शन नंबर जो डी है यहाँ पे इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए ट्वेंटी फिफ्थ नंबर क्वेश्चन है, constitution of India came into effect. Bharat का जो संविधान है ये कब से लागू हुआ था? चार ऑप्शन है आपके पास। 26 जनवरी 1950 को भारत का संविधान लागू हुआ था, तो बी नंबर इसका correct answer. 26 number, which article is related to equality before law. किस अनुच्छेद के तहत समानता का जो अधिकार है वो मिला है? तो राइट आंसर इसका हो जाएगा आर्टिकल 14 के तहत, आर्टिकल 14, बी नंबर इसका correct answer. 27 number question देखिए, which is the biggest planet in our system. कहा गया कि हमारे सोलर सिस्टम में सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? तो ये भी 24 या 25 जुलाई को पूछा गया था, याद नहीं एग्जैक्टली कब पूछा गया था। जो जुपिटर है, जो बृहस्पति है, हमारे सोलर सिस्टम का सबसे बड़ा ग्रह है। इसके अलावा आपसे एग्जाम में ये भी पूछा गया था कि चौबीस जुलाई को ही पूछा गया था कि हमारे सोलर सिस्टम में दूसरा सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है। तो जो शनि है ये आपका दूसरा सबसे बड़ा ग्रह है और पहला जो सबसे बड़ा ग्रह है वो आपका बृहस्पति है। ट्वेंटी एट्थ नंबर क्वेश्चन है, the percentage of earth surface covered by India. कहा गया कि पूरी पृथ्वी में भारत का कितना क्षेत्रफल प्रतिशत में है? तो पूरी पृथ्वी में जो भारत का क्षेत्रफल है प्रतिशत में वो है आपका टू पॉइंट फोर प्रतिशत। ऑप्शन नंबर जो ए है इसका राइट आंसर हो जाएगा। ट्वेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन है, the Radcliffe line is a boundary between. कहा गया कि रेडक्लिफ जो लाइन है इनमें से किन दो देशों को अलग करती है? तो रेडक्लिफ लाइन आपकी करती है इंडिया और पाकिस्तान को अलग, तो ऑप्शन नंबर जो बी है यहाँ पे इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। थर्टी नंबर क्वेश्चन है, the first Indian woman to preside a session of Indian National Congress was. भारतीय नेशनल कांग्रेस की महिला, पहली महिला अध्यक्ष कौन थी? पहली बात तो देखो यहाँ पे क्वेश्चन गलत लिखा है। इंडिया में पूछा गया, इंग्लिश में पूछा गया कि द फर्स्ट इंडियन वुमन, और हिंदी में सिर्फ इतना लिखा है कि भारतीय नेशनल कांग्रेस की पहली महिला, वहाँ पे ये नहीं कहा कि पहली भारतीय महिला। तो दोनों के आंसर मैं आपको बता देता हूँ। अगर सिर्फ पहली महिला की बात करें कि भारतीय नेशनल कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष कौन थी, तो वो थी आपकी Annie Besant, option number B सही होगा। अगर सिर्फ ऐसा पूछा जाए भारतीय नेशनल कांग्रेस की पहली भारतीय महिला, जो कि इंग्लिश में लिखा है इंडियन, तो उसका राइट आंसर सरोजनी नायडू होगा। तो ये क्वेश्चन गलत टाइप हुआ है, या तो इसको अगर इंग्लिश में इंडियन कट कर दो तो इसका राइट आंसर बी हो जाएगा, या फिर हिंदी में पहली भारतीय ऐड कर दो तो फिर आपका सरोजनी नायडू हो जाएगा। तो दोनों क्वेश्चन मैंने आपको बता दिए, कोई भी एग्जाम में पूछा जाए आप कर लेंगे। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, यहाँ पे पूछा गया कि the BrahMos missile was developed by which country. BrahMos missile किन दो देशों के सहयोग से बनाई गई है? तो जो ब्रह्मोस मिसाइल है ये आपकी आ, भारत और रसिया के सहयोग से, तो ऑप्शन नंबर जो ए है इसका राइट आंसर हो जाएगा। थर्टी टू नंबर क्वेश्चन है, which gas is most popular as laughing gas. इनमें से कौन सी गैस को लाफिंग गैस भी कहते हैं? तो नाइट्रस ऑक्साइड को कहते हैं, एन टू ओ, है ना। ए नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए थर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन है, to measure the humidity in air what instrument used. आर्द्रता मापने के लिए इनमें से किस यंत्र का उपयोग किया जाता है? सो, आर्द्रता, आर्द्रता मतलब ह्यूमिडिटी, जो नमी होती है, नमी मापने के लिए हाइग्रोमीटर का यूज़ करते हैं। हाइड्रो नहीं, हाइग्रो, जो आपका डी नंबर यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, हाइग्रोमीटर का यूज़ करते हैं। Thirty fourth number question, one horse power एक H P is equivalent to approximately. एक <coughs> कहा गया कि एक हॉर्स पावर में कितने वाट होते हैं, सीधा सीधा क्वेश्चन, तो सात सौ छियालीस वाट होते हैं, तो ऑप्शन नंबर जो सी है इसका राइट आंसर हो जाएगा। थर्टी फिफ्थ नंबर क्वेश्चन देखिए, which is the smallest continent area wise. क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा महाद्वीप कौन सा है? तो क्षेत्रफल की दृष्टि से जब जो सबसे छोटा महाद्वीप है वो ऑस्ट्रेलिया है, सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। थर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन है, which mountain range separates area sorry Asia and Europe. इनमें से कौन सी पर्वत श्रृंखला एशिया और यूरोप को अलग करती है? कौन सी पर्वत श्रृंखला है? वो है आपकी यूराल पर्वत श्रृंखला, तो ऑप्शन नंबर जो सी है यूराल, इसका राइट आंसर हो जाएगा। थर्टी सेवेंथ नंबर क्वेश्चन देखिए, who formed servants of India society. Servant of India society ये किसने बनाई है? चार ऑप्शन है आपके पास, राइट आंसर इसका हो जाएगा Bal Gangadhar Tilak. Servant of India society किसने बनाई? बाल गंगाधर तिलक जी ने, B number correct answer. Thirty eight number, who wrote poverty and un British rule. Poverty and un British rule के लेखक, so poverty and un British rule के जो लेखक हैं वो हैं आपके दादा भाई नौरोजी, तो ऑप्शन नंबर जो डी है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
आगे देखिए थर्टी नाइन्थ नंबर क्वेश्चन है, और when did Champaran Satyagraha took place. Champaran जो सत्याग्रह है ये कब हुआ था, और एग्जाम में बिल्कुल पूछा जा सकता है। नाइनटीन सेवनटीन, उन्नीस सौ सत्रह में होता, ए नंबर करेक्ट आंसर होगा। Forty number question, from where D P S P were incorporated in India Indian constitution. कहा गया कि हमारे संविधान में राज्य के जो नीति निदेशक सिद्धांत है ये कहाँ से लिए गए हैं। तो, अ, हमारे संविधान में राज्य के जो नीति निदेशक सिद्धांत हैं, अ, वो लिए गए हैं आपके आयरलैंड से। तो ऑप्शन नंबर बी आपको दिख रहा होगा आयरलैंड, ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। फोर्टी वन नंबर क्वेश्चन देखिए, a finance commission is mentioned in which article. वित्त आयोग किस अनुच्छेद में है? जो आपका वित्त आयोग है अनुच्छेद दो सौ अस्सी में है। तो ऑप्शन नंबर जो बी है इसका correct answer. Forty two number question, who is the chairman of NITI Aayog. देखिए नीति आयोग के चेयरमैन पूछा गया, तो नीति आयोग, आयोग के जो, हम्म, चेयरमैन है वो हैं आपके नरेंद्र मोदी। भारत के जो वर्तमान प्रधानमंत्री होते हैं वही होंगे। तो ऑप्शन नंबर जो बी है इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए फोर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन है, और विच इज़ द, देखिए दो क्वेश्चन पूछे जाते हैं इस तरीके से, नीति आयोग के चेयरमैन और इसके अलावा नीति आयोग के सीईओ पूछे जाते हैं। तो अमिका, अमिताभ कांत जो थे अभी तक सीईओ थे, लेकिन अभी चेंज हो चुके हैं। तो वो क्वेश्चन मैंने आगे ऐड किया हुआ है कि नीति आयोग के चेयरमैन कौन है, तो अभी आपको बता दूंगा। फोर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन है, which is the smallest continent area wise. तो क्षेत्रफल की दृष्टि से आपको बताना है कि सबसे छोटा जो महाद्वीप है वो कौन सा है। तो सबसे छोटा महाद्वीप जो है वो आपका ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप है। तो ऑप्शन नंबर जो सी है इसका राइट आंसर हो जाएगा। फोर्टी फोर नंबर क्वेश्चन है, who wrote poverty and un British rule. Poverty and un British rule किताब के लेखक कौन है? तो आई थिंक अभी ऊपर हमने ये क्वेश्चन पढ़ा था, तो Dada Bhai Naoroji, option number B इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। फोर्टी फिफ्थ नंबर क्वेश्चन देखिए, how many schedules are there in Indian constitution. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान में कितनी अनुसूचियां हैं। तो भारतीय, अ, संविधान में बारह अनुसूचियां हैं, सी नंबर। सेम क्वेश्चन, भारतीय संविधान में कितने अनुच्छेद हैं ये भी पूछा जाता है, उतना ही इंपॉर्टेंट है। तो भारतीय संविधान में तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद हैं, सी नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा। How many articles were there originally in constitution of India. Clear ये दोनों क्वेश्चन। आगे देखें forty seventh number question, hottest planet in our solar system. सौर मंडल का सबसे गर्म ग्रह कौन सा है? ये क्वेश्चन एग्जाम में हंड्रेड परसेंट आता है, क्योंकि इसका जो राइट आंसर है वो बी नंबर हो जाएगा। जो शुक्र ग्रह है ये आपका सौरमंडल का सबसे गर्म ग्रह है। <clears throat> अब एक क्वेश्चन है कि सौरमंडल में, आ, सूर्य के सबसे नज़दीक ग्रह कौन सा है? तो जो बुध ग्रह होता है ये आपके सूर्य के सबसे नज़दीक होता है, लेकिन चूंकि ये सबसे नज़दीक होता है तो सबसे गर्म इसी को होनी चाहिए, लेकिन नहीं, चूंकि ये सब सूर्य के सबसे नज़दीक ग्रह है इसीलिए इसका जो वायुमंडल है वो नष्ट हो चुका है। इसलिए जो शुक्र है, शुक्र का जो वायुमंडल है वो बचा हुआ है, जो वायुमंडल है उसमें कार्बन डाइऑक्साइड भरी हुई है, और इसीलिए जो सबसे गर्म ग्रह है वो आपका शुक्र होता है, ना कि बुध। इसलिए क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट है। फोर्टी एट्थ नंबर क्वेश्चन है, Chilka lake is in which state. Chilka lake इनमें से किस राज्य में है? तो चिल्का लेक जो है आपका उड़ीसा में है, तो ऑप्शन नंबर जो बी है इसका <coughs> करेक्ट आंसर हो जाएगा। <coughs> फोर्टी नाइन्थ नंबर क्वेश्चन है, India's largest salt water lake, Bharat में खारे पानी की सबसे बड़ी झील आपको बतानी है कौन सी है। तो खारे पानी की जो सबसे बड़ी झील है वो है आपकी सांभर झील, सांभर लेक, ऑप्शन नंबर जो डी है इसका राइट आंसर। फिफ्टी नंबर क्वेश्चन है, who was the leader in Bardoli Satyagraha. जो बारदौली सत्याग्रह था उसका जो प्रमुख ली, प्रमुख लीडर था वो कौन था। सो बारदौली सत्याग्रह के जो प्रमुख लीडर थे वो आपके थे सरदार पटेल। बी नंबर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। फिफ्टी क्वेश्चन कंप्लीट हो गए, सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट आपको लग रहे होंगे। Which one of the following state is state is the northern most state of India. कहा गया कि भारत का सबसे उत्तरी राज्य कौन सा है। तो सबसे उत्तरी राज्य जो है वो आपका हिमाचल प्रदेश है। तो ऑप्शन नंबर जो डी है इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, which one of the following is the southern most region of India. Bharat का, भारत की सबसे दक्षिणी जगह कौन सी है। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसका राइट आंसर अब हो जाएगा option number A, Indira point. अभी 25 को या फिर 24 जुलाई को लास्ट शिफ्ट में पूछा गया था कि भारत का सबसे उत्तरी पॉइंट या फिर उत्तरी जगह कौन सा, तो उसका राइट आंसर इंदिरा कॉल होगा, बी नंबर। तो ये भी पूछा जा सकता है कि सबसे दक्षिणी जगह कौन सी है, तो इंदिरा पॉइंट ए नंबर। अगला देखिए 53 नंबर क्वेश्चन है, which one of the following is the largest island of the world. Bharat इनमें से कौन सा द्वीप सबसे बड़ा है आपका विश्व में। तो राइट आंसर इसका हो जाएगा Greenland, B number correct answer. अगला है 54 number question, where is Silent Valley National Park situated. Silent Valley National Park ये आपका कहाँ पर स्थित है। तो साइलेंट वैली नेशनल पार्क आपका केरल में स्थित है, तो बी नंबर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। फिफ्टी फिफ्थ नंबर क्वेश्चन है, fifth number, where is Bhitarkanika reserve situated. जो भीतरकनिका रिजर्व है ये कहाँ पर स्थित है। तो ये आपका उड़ीसा में स्थित है, हाँ उड़ीसा में, ए नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा। फिफ्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन है, when did cabinet mission plan accepted. Cabinet mission योजना ये कब स्वीकार किया गया था। तो ये स्वीकार किया गया था 1945 में, 1945 में। सी नंबर इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 57 number, when did Cripps mission came to India. Cripps mission Bharat कब आया। तो क्रिप्स जो मिशन है ये आपका भारत आया था 1942 में, 1942 में, eight B number right answer. इसके बाद ये भी पूछा जा सकता है when did battle Plassey took place. जो प्लासी का युद्ध था वो कब हुआ था। तो प्लासी का जो युद्ध हुआ था ये हुआ था सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में। ऑप्शन नंबर जो बी है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है फिफ्टी नाइन्थ नंबर क्वेश्चन है, when did battle of Buxar took place. Buxar का युद्ध ये कब लड़ा गया था। तो बक्सर का जो युद्ध है ये लड़ा गया था सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी में। तो ऑप्शन नंबर जो बी है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सिक्सटीथ नंबर क्वेश्चन है, what is the time period of governor. किसी भी राज्य के जो राज्यपाल का समय काल होता है वो कितना होता है। तो टाइम पीरियड बताना है गवर्नर का, और वो होता है आपका पाँच साल का। तो ऑप्शन नंबर जो बी है इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए fifty sixty one number question है, which of the following is the longest mountain range in the world. इनमें से कौन सी पर्वत श्रृंखला विश्व की सबसे लंबी है? तो कौन सी सबसे लंबी पर्वत श्रृंखला है वो है आपकी एंडीज। तो ऑप्शन नंबर जो बी है इसका वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। सिक्सटी टू नंबर क्वेश्चन है, where is UNESCO headquarter. UNESCO का जो मुख्यालय है वो कहाँ पर स्थित है? बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यूनेस्को से रिलेटेड क्वेश्चन आ जाता है और यही आता है डायरेक्ट क्वेश्चन। तो यूनेस्को का जो हेडक्वार्टर है वो आपका फ्रांस के पेरिस शहर में है। तो ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्सटी टू नंबर क्वेश्चन है, यूनिसेफ का हेडक्वार्टर पूछा जाता है एग्जाम में। तो यूनिसेफ का जो मुख्यालय है ये कहाँ पर है? तो यूनिसेफ का जो मुख्यालय है वो आपका न्यूयॉर्क में है। तो ऑप्शन नंबर जो ए है इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला देखिए सिक्सटी फोर नंबर क्वेश्चन है कि chief minister is appointed by, किसी भी राज्य के जो मुख्यमंत्री है इनको कौन अपॉइंट करता है? तो मुख्यमंत्री को जो अपॉइंट करते हैं वो है आपके गवर्नर। तो ऑप्शन नंबर जो ए है राइट आंसर इसका हो जाएगा। सिक्सटी फिफ्थ नंबर क्वेश्चन देखिए, where is Humayun tomb created. Humayun का जो मकबरा है ये कहाँ पर स्थित है? और एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन बिल्कुल पूछे जाते हैं। हुमायूं का मकबरा दिल्ली में है। अगर पूछा जाए कि where is Akbar's tomb located, Akbar का जो मकबरा है ये कहाँ पर है? तो अकबर का जो मकबरा है वो आपका आगरा में है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए sixty six seven number question है, अगर पूछ लिया जाए कि बाबर से टॉम कहाँ पर है, तो बाबर का जो मकबरा है ये कहाँ पर स्थित है? तो बाबर का जो मकबरा है वो स्थित है आपका काबुल में। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। पूछा जाए आपसे कि the first battle of Panipat was fought in the was fought in the year, Panipat का जो पहला युद्ध है, पहला युद्ध कब लड़ा गया था? तो पानीपत का पहला युद्ध आई थिंक अभी एग्जाम में पूछा नहीं, तराइन का युद्ध पूछा गया था चौबीस जुलाई को, और पानीपत का भी ये उतना ही इंपॉर्टेंट है। तो पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में पानीपत का पहला युद्ध लड़ा गया था। तो ऑप्शन नंबर जो बी है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब दोनों क्वेश्चन और इंपॉर्टेंट है, पानीपत का दूसरा युद्ध और तीसरा युद्ध। Second battle Panipat was fought in the year, Panipat का जो दूसरा युद्ध है वो कब लड़ा गया था? तो पानीपत का दूसरा युद्ध आपका पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में लड़ा गया था। Option number A right answer हो जाएगा। और थर्ड बैटल ऑफ पानीपत, अगर पूछा जाए पानीपत का तीसरा युद्ध कब लड़ा गया था, तो ये लड़ा गया था आपका सत्रह सौ नहीं, पानीपत का तीसरा युद्ध हाँ सत्रह सौ इकसठ ईस्वी में। ऑप्शन नंबर जो सी है इसका राइट आंसर हो जाएगा। सेवेंटी वन नंबर क्वेश्चन है, president nominates how many members in Lok Sabha. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि लोकसभा में राष्ट्रपति कितने सदस्यों को नामित करता है? दो सदस्यों को नामित करता है लोकसभा में, ये याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आपका बी नंबर इसका राइट आंसर होगा। अगला question, president nominates how many members in the Rajya Sabha. राष्ट्रपति कितने सदस्यों को राज्यसभा में नामित करता है? ये भी क्वेश्चन उतना ही इंपॉर्टेंट है। लोकसभा में दो सदस्यों को नामित करता है, जबकि राज्यसभा में बारह सदस्यों को नामित करता है। तो ऑप्शन नंबर जो डी है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, 73 नंबर क्वेश्चन है, joule is the unit of, joule किसका मात्रक है? तो जूल आपको पता है कार्य और ऊर्जा का मात्रक है, तो ऑप्शन देखिए एनर्जी ऊर्जा दिख रहा है आपको, ये नंबर राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन 74 नंबर है, who was the founder of Indian National Congress. तो कांग्रेस का संस्थापक, इंडियन नेशनल कांग्रेस का जो संस्थापक था वो कौन था? तो वो थे आपके एओ ह्यूम। ऑप्शन नंबर जो सी है इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला देखिए सेवेंटी फाइव नंबर क्वेश्चन है, which of the following was the first state to implement the Panchayati Raj system. कौन सा राज्य पंचायती राज शुरू करने वाला पहला राज्य बना? तो वो जो राज्य है जिसने पंचायती राज प-, पंचायती राज शुरू किया था, वो पहला जो राज्य है वो है आपका राजस्थान। तो ऑप्शन नंबर जो बी है इसका राइट आंसर हो जाएगा। 76 नंबर क्वेश्चन है, who was the first lady chief minister of India. Bharat की जो पहली मुख्यमंत्री थी किसी भी राज्य की बनने वाली, वो कौन थी? वो थी आपकी सुचेता कृपालिनी। ऑप्शन नंबर जो ए है इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला देखिए 77 नंबर क्वेश्चन है, who was the leader of eighteen, 1857 revolt from Lucknow. अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में लखनऊ से किसने विद्रोह को लीड किया था? लखनऊ से, तो लखनऊ से जिसने विद्रोह को लीड किया था वो थे आपके बेगम, वो थे आपके बेगम हजरत महल। ऑप्शन नंबर जो सी है इसका राइट आंसर हो जाएगा। 78 नंबर क्वेश्चन है, who was the leader of 1857 revolt from Bihar. कहा गया कि अठारह सौ सत्तावन विद्रोह में बिहार से किसने विद्रोह को लीड किया था? बिहार से लीड किया था जिसने, वो है आपके कुंवर सिंह। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए सेवेंटी नाइन, नाइन नंबर क्वेश्चन है, what is the capital of Australia. Australia की राजधानी क्या है? 79 नंबर क्वेश्चन। और ऑस्ट्रेलिया की जो राज-, राजधानी है उसका नाम है कैनबेरा। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। 80 नंबर क्वेश्चन देखिए, which of the following article mentions about money bill. निम्न में से इनमें से किस अनुच्छेद में मनी बिल के बारे में दिया गया है? सो मनी बिल के बारे में दिया गया अनुच्छेद 110 में, तो ऑप्शन नंबर जो बी है इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 81 नंबर क्वेश्चन है, which of the following rivers crosses the Tropic of Cancer twice. इनमें से कौन सी नदी कर्क रेखा को दो बार काटती है? तो एक ही ऐसी नदी है जो कर्क रेखा को दो बार काटती है, वो है आपकी माही नदी। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। 82 नंबर क्वेश्चन है, Bandipur national park is located in. Bandipur national park ये आपका कहाँ पर स्थित है? बांदीपुर नेशनल पार्क आपका स्थित है कर्नाटक में। तो ऑप्शन नंबर जो बी है इसका <clears throat> राइट आंसर हो जाएगा। 83 नंबर क्वेश्चन देखिए, Buxa tiger reserve is located in which state. Buxa tiger reserve ये कि आपका किस राज्य में स्थित है पूछा गया है। तो बक्सा टाइगर आपका स्थित है पश्चिम बंगाल में। तो ऑप्शन नंबर जो सी है right answer. Eighty fourth number question देखिए, Indravati national park is located in which state. Indravati national park ये आपका किस राज्य में स्थित है ये पूछा गया। राइट आंसर इसका हो जाएगा इंदिरावती नेशनल पार्क आपका छत्तीसगढ़ में है, तो डी नंबर इसका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। एट्टी फिफ्थ नंबर क्वेश्चन है स्टेट्स विथ लेजिस्लेटिव काउंसिल, भारत के किन किन राज्यों में विधान परिषद है? किन किन राज्यों में विधान परिषद है? तो वो है आपका, देखिए विधान परिषद की बात की जा रही तो राज्य और सभी केंद्र शासित जिन जिन में मैं आपको बता रहा हूँ, आंध्र प्रदेश, बिहार, कर्नाटक, महाराष्ट्र, तेलंगाना और उत्तर प्रदेश, इन छह राज्य तथा केंद्र शासित प्रदेशों में आपका विधान परिषद है। तो अभी जो मैंने छह आपको बताया उनमें से देखिए उत्तर प्रदेश, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, इन तीनों में है, उत्तर प्रदेश में भी, तेलंगाना में भी है, आंध्र प्रदेश में है। तो ऑप्शन नंबर जो डी है इसका वो यहाँ पे इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है देखिए एट्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन है, fruits are sweet sweet due to which sugar. फलों में कौन सी शक्कर या फिर कहें शर्करा पाई जाती है? तो जो फ्रक्टोज होता है वो फलों में पाया जाता है जिसकी वजह से वो मीठे होते हैं। तो बी नंबर यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए एट्टी सेवन नंबर क्वेश्चन है, planning commission was formed in the year. Planning commission का जो गठन है ये कब हुआ था? प्लानिंग कमीशन का गठन हुआ था 1950 में। डी नंबर यहाँ पे इसका करेक्ट आंसर होगा। एट्टी एट नंबर क्वेश्चन है, NITI Aayog was formed in the year. NITI Aayog का गठन कब हुआ था? तो अभी 2015 में नीति आयोग का गठन हुआ था। तो जो सी नंबर है इसका करेक्ट आंसर होगा। एट्टी नाइन नंबर क्वेश्चन है, who is the current CEO of NITI Aayog. तो नीति आयोग के जो करंट सीईओ हैं हाल ही में, वो पहले देखिए अभी जो सीईओ थे वो थे आपके अमि, अभी अमिताभ कांत, लेकिन अब चेंज हो चुके हैं जो अभी 2022 में। तो अब जो करंट सीईओ हैं आपके नीति आयोग के वो हैं आपके परमेश्वरम अय्यर। तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आपका पूछा जा सकता है करंट अफेयर में, तो याद रखिएगा। आगे देखिए करंट अफेयर में नहीं तो जीके में भी ये क्वेश्चन उतना ही इंपॉर्टेंट है। Who can remove the president of India, Bharat के राष्ट्रपति को उनके पद से कौन हटा सकता है? तो केवल पार्लियामेंट ही है जो हटा सकता है। तो ऑप्शन नंबर जो ए है इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला देखिए 91 नंबर क्वेश्चन है, who is the author of my experiment with truth. My experiment with truth के लेखक का नाम आपको बताना है। तो ये हैं इनके लेखक जो हैं वो है महात्मा गांधी। तो ऑप्शन नंबर जो सी है इसका राइट आंसर हो जाएगा। 92 नंबर क्वेश्चन है, Satyamev Jayate is taken from which book. Satyamev Jayate किस पुस्तक से लिया गया है? तो सत्यमेव जयते मुंडकोपनिषद से लिया गया है। तो राइट आंसर इसका ए नंबर हो जाएगा। और ये भी 24 या फिर 25 जुलाई को पूछा गया, मुझे एग्जैक्टली याद नहीं है, लेकिन ये पूछा गया सत्यमेव जयते कहाँ से लिया गया। Ninety four ninety three number question है, which of the following is the national aquatic animal of India. निम्न में से भारत का राष्ट्रीय जलीय जलीय जीव कौन सा है? तो भारत का जो राष्ट्रीय जलीय जीव जीव है वो है आपका डॉल्फिन। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे राइट आंसर होगा। अगला है, Kuchipudi is the dance of which state. Kuchipudi किस राज्य का नृत्य है? तो कुचिपुड़ी आपका नृत्य है आंध्र प्रदेश का। तो ऑप्शन नंबर हाँ कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश का है, तो ऑप्शन नंबर सी नंबर यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। नाइन्टी फिफ्थ नंबर क्वेश्चन है, which of the following states of India has the least population density. Bharat के किस राज्य में जनसंख्या घनत्व तो सबसे कम है? जनसंख्या घनत्व जिस राज्य में सबसे कम है तो वो राज्य है आपका अरुणाचल प्रदेश। बी नंबर यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा। नाइन्टी सिक्स नंबर देखिए, who is the designer of President House. Rashtrapati Bhavan का जो डिजाइनर है वो कौन है? तो वो थे आपके Edwin Lutyens. Option number A इसका right answer. Ninety seven number question देखिए, अब when is the national Hindi day celebrated. Bharat में हिंदी दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो प्रत्येक वर्ष आपका चौदह सितंबर को, ऑप्शन नंबर डी चौदह सितंबर को हिंदी दिवस मनाया जाता है। अगला देखिए नाइन्टी एट नंबर क्वेश्चन है, which of the states of India has the highest population density. Bharat के किस राज्य की जनसंख्या घनत्व सबसे ज़्यादा है? तो जनसंख्या घनत्व सबसे ज़्यादा है बिहार राज्य की। ऑप्शन नंबर जो बी है यहाँ पे इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। लास्ट दो क्वेश्चंस और बचे हैं आपके। Beri beri disease is due to the lack of which vitamin. Beri beri रोग किसकी कमी से होता है? तो विटामिन बी की कमी से होता है आपका बेरी बेरी रोग। हंड्रेड क्वेश्चन आपका, the intensity of earthquake is measured by which instrument. भूकंप की तीव्रता निम्न में से किसके द्वारा मापी जाती है? तो भूकंप की जो तीव्रता है निम्न में से सिस्मोग्राफ, ऑप्शन नंबर जो ए है इसका राइट आंसर हो जाएगा। सिस्मोग्राफ से मापा जाता है भूकंप की तीव्रता। तो ये थे आज के इस वीडियो के हंड्रेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो एयरफोर्स एग्जाम में बार बार रिपीट होते हैं। ये सारे क्वेश्चंस आपने तैयार कर लिए होंगे, आने वाले किसी भी दिन में आपका एग्जाम किसी भी शिफ्ट में इससे क्वेश्चंस आपको जरूर देखने को मिलेंगे। बाकी और भी एयर एयरफोर्स के लिए जीके की वीडियोस बनाई हुई हैं तो उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन पर दे दूंगा, देख लेना। टेलीग्राम अगर आपने नहीं ज्वाइन किया तो यार टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना। वीडियो अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब कर दो, सोचना क्या है। अच्छा कंटेंट अगर आपको जिस भी चैनल पर मिले तुरंत आपको सब्सक्राइब करना चाहिए और वैसे चैनल से बचना चाहिए जहाँ पे अच्छा कंटेंट नहीं दिया जाता, जहाँ पे मिसलीड किया जाता है। तो कैसी लगी वीडियो कमेंट करके बताइएगा। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टेक केयर, एग्जाम के लिए ऑल द बेस्ट, बाय।